मासमुन पुलिस ने एक व्यक्ति को गिरफतार कर उसके पास एक तालस लाग अस्टी हजार रुपे जब्त के हैं आरोपी ये रुपे उडिसा से लेकर आ रहा था आरोपी ये रकम उडिसा बलांगीर से रायपपुर किसी वेपारी को देने जाहा रहा था जहां मामले में पुलिस का कहना है कि आरोपी किसी सोने च्रांदी के वेपारी का नौकर है और वो इंकम टेक्स से बचाने के लिए अवैध रूप से नोटो का परिवहन कर रहा था फ वहीं दमुजिले के कैसा बात अनश्ट्रेश चाहिए